ओम शांति। प्यार से बोला, अभी थोड़ा ठीक बोला, थोड़ा और ठीक बोलो। इसके अर्थ में हम टिके हुए हैं। अर्थ क्या है? कितना सहज है। ओम शांति। बाबा कहते हैं ये स्मृति रखो कि अहम आत्मा शांति स्वरूप हूँ। तो यहाँ पर जब भी हम बाबा के पास शुरू से ही आए तो हमने तो हमने ये अनुभव किया कि शुरू से ही ये पाठ पक्का करते आए हैं, अभी तक वो पाठ प्रैक्टिकल में पक्का नहीं है। जैसा होना चाहिए, जैसा बाप दादा हम बच्चों से चाहते हैं, उस अनुसार कहेंगे कि नहीं अभी थोड़ी कमी है। तो बाबा की पहली शिक्षा है कि बच्चे सदा इस स्मृति में रहो कि अहम आत्मा, देह से डिटैच हो जाओ। जब कहो अहम आत्मा तो शरीर का भान ही न रहे, क्योंकि शरीर है ही जड़, क्वालिटी अलग है। भले बोलता चलता आपको दिखाई पड़ता है, परंतु है तो जड़। इसमें मैं विराजमान हूं तो चेतन है। तो स्वयं में ये स्मृति रहे कि इस मंदिर के अंदर विराजमान मैं अव्यक्त मूर्त अविनाशी आत्मा हूं, मैं आत्मा हूं, तो मेरा बाप कौन? जट बुद्धि जाती है ऊपर में कि मैं परम पिता परमात्मा की प्यारी संतान, मैं आत्मा अपने पिता के समान। पिता भी निराकार है लेकिन सर्वगुणों का सागर है, परम धाम का सदावासी है। तो हम बच्चे पिता के समान परम धाम के ही वासी हैं। जगत में आए हैं, हम अपना पाठ बजा रहे हैं। चोला धारण किया है तो चोले के अनुसार ही हम अपना पाठ बजा रहे हैं, परंतु है हम परम धाम के वासी।
देह में आए हैं, देह से कार्य कर रहे हैं, देह के संबंधों के बीच में भी रहना पड़ता है, लेकिन जिसको ज्ञान मिल जाता है वो देह के संबंधों के बीच में रहते हुए भी वो देह से भी अपने आप को न्यारा समझता और देह के संबंधों से भी डिटैच, क्योंकि ये सब संबंधी हमारे साथ न आए हैं न हमारे साथ जाएंगे। ये तो हम सब ने देख लिया है। हमारे कई सगे वाले चले गए, हमारे देखते देखते चले गए, तो देखा देही यहाँ छोड़ के जा रहे हैं खुद ही। आत्मा सूक्ष्म है, निराकार है, निकल जाती। शरीर और शरीर के साथी संबंधी सब रोते धोते यहीं रह जाते। कोई न किसी के साथ आया और ना ही किसी के साथ जाएगा, ये तो पक्का हो गया है। इसलिए बुद्धि को कभी भी उन्हों के अटैचमेंट में नहीं डालना है। डिटैच, ये पाठ गहराई में पक्का हो। मेरा कोई साथी नहीं, मेरा मन आत्मा का कोई साथी नहीं सिवाय एक बाप के, बाकी सब देह के साथी हैं। तो देह विनाशी है, साथी संबंधी वो भी विनाशी, साथ न आए और न साथ जाएंगे। हाँ, रहना है इनके बीच में जितना समय हमारा पार्ट है ड्रामा में, मंच पर पार्ट है, दस पंद्रह के बीच में पार्ट है, उतना समय हम पार्टधारियों के साथ अपना पार्ट निभा देते हैं। लेकिन मालूम है मंच के साथी सदा के साथी नहीं रहते, वो हमारे घर से नहीं आए थे और जब हम जाएंगे वो अपने अपने घर के तरफ जाएगा, वो अपने घर के तरफ, वो मैं अपने घर के तरफ। मेरी बुद्धि हमारी घर के तरफ, जो मेरे साथ थे वो मंच तक थे। पौड़ियों से नीचे उतरते ही कोई कहाँ चला गया, कोई कहाँ, कोई कहाँ। जैसे हम अभी आए नहीं, हम तो अपने अपने कमरों को छोड़ करके यहाँ आ गए हैं। और फिर जब यहाँ से जाएंगे फिर अपना वही ठिकाना, जहाँ रात्रि को विश्राम करना है तो बुद्धि उसमें ही होती है। भाई अब हमारा काम पूरा हुआ, क्लास पूरा हुआ, ये भी देखा वो भी सुना, अब चलो अपने घर में। फिर चाहे नींद आवे चाहे ना आवे, बिस्तरे पर बैठे हुए कमरे के साथियों से बातचीत करेंगे, कुछ रूह करेंगे, कुछ समय योग में बैठेंगे, कुछ समय कुछ चिंतन करेंगे, कुछ पुस्तकों का पढ़ेंगे लिखेंगे, तो वो पार्ट प्ले करते हैं। परंतु रात्रि को सोते समय फिर हम डिटैच हो जाते हैं।
कोई में भी अटैचमेंट नहीं रहती। जब अपने देह को ही हम छोड़ देते हैं, उसको ही हम भूल जाते हैं, एकदम से ऐसी गहरी नींद में चले जाते हैं जो शरीर इतना बड़ा लंबा चौड़ा भूल जाता है। सुबह को आंख खोलती है, फिर संकल्प शुरू हो जाते हैं। तब तक रात को सोए रहे तो उसमें कोई भी सारे दिन के संकल्प नहीं आए। कभी कभी कोई ऐसे होते हैं जिनको थोड़े हाँ सारे दिन के संकल्प रात्रि को नींद में भी आते हैं। जिनका बहुत गहरा होता है ना लगाव या गहरा दुख होता है, तो वो दुख की बातें अंदर रात को सताती है। सोते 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 वही बातें चिंतन में आएंगी। किसी का पति चला जाता है ना तो गहरा दुख लगता है, तो गहरे दुख में सोते सोते भी वो बातें याद करती रहेंगी, पति की याद सताती रहेंगी, रोती भी रहेंगी, सोती भी रहेंगी, क्योंकि लगाव है। लगाव के कारण वो रोएंगी भी, और नींद तो एक स्वधर्म है शरीर का, तो सोएंगी भी। तो रोना धोना सोना ये सब इकट्ठा चलता रहता है। परंतु बाबा ने जीवन में जीने की कला सिखला दी है। पहले वो कला नहीं थे। पहले तो हम संबंधियों के जीने में खुशी मनाते थे और मरने में गहरा दुख पैदा करते थे। सालों साल तक हम रोते रहते हैं। वो चला गया, पता नहीं कहाँ जाके जन्म लिया, छोटा बच्चा बन के खेल रहा है और हम यहाँ रो रहे हैं। कितनी अज्ञानता होती है। ये समझ पहले नहीं थी ना, तो सभी रोते थे, सालों साल तक रोते रहेंगे। परंतु बाबा ने इस अज्ञानता से हमको निकाल दिया। बाबा ने सही समझ दे दी। ज्ञान माना ही समझ, योग माना संबंध, फिर ज्ञान योग, फिर धारणा माना दिव्य गुणों के संस्कार जागृत करना, फिर है सेवा। चौथी टांग है सेवा करना। वो भी बाबा कहते हैं हद की सेवा है तो बहुत की, अपने परिवार की सेवा की, कमाया खाया खिलाया सब। अभी बेहद की सेवा में आ जाओ। सारे संसार की कैसे सेवा करें, कैसे अपना गुड वाइब्रेशन फैलाएं, जिसे फैलाने से ही, जैसे सूर्य उदय होता है कहाँ, लेकिन प्रकाश फैलता जाता है, फैलता जाता है, फैलता जाता है। तो ये भी आत्मा में ज्ञान के संस्कार जागृत होना, धीरे धीरे संसार में ये सब संस्कार पैदा हो जाएंगे, स्मृति आती रहेंगी और इंसान सही रूप में जो इंसान होता है वो बनता जाएगा। दिव्य गुणों की धारणा वाले संस्कार, देह अभिमान का त्याग, देह का भान रहेगा ही नहीं।
तो हम अभी ज्ञान के द्वारा इन सब बातों को अच्छी तरह से समझते जा रहे हैं। जो जो समझ मिलती जाती है, दुखों से छूटते जाते हैं। शरीर छोड़ा, किसी ने छोड़ा, दो ने छोड़ा, तीन ने छोड़ा, इकट्ठा भी छोड़ दिया। कई बार ऐसे इत्तेफाक होते हैं ना, एक्सीडेंट हो जाते हैं। एक्सीडेंट में दो दो तीन तीन इकट्ठे मर जाते हैं। तो एक का दुख हो तो दूसरी बार तीन तीन दुख इकट्ठे होते हैं। फिर भी ज्ञान मिलने के बाद, सही समझ मिलने के बाद, ड्रामा का पूरा ज्ञान होने के कारण हम उसी सारे दुख को सेकंड में बुला देते हैं। ड्रामा एक ही शब्द यूज करेंगे, ड्रामा। बहन जी ड्रामा में ऐसा ही था। और निश्चय में भी आ जाएंगे, ड्रामा में था तब तो हुआ ना, कुछ नया तो नहीं हुआ। जो कुछ हुआ वो ड्रामा में पहले ही था, अब हो गया तो हमको फिर फुल स्टॉप लगाना है। बीत गया सो ड्रामा। बीती को बीती देखना है, अनुभव करना। बीत गया, बीता हुआ दिन हाथ में आता है। एक घंटा पहले मैं कहाँ बैठी थी, मेरे पास कमरे में कौन कौन थे, मैं किन से क्या क्या बातें कर रही थी। एक घंटे के से भी पाँच मिनट के बाद बाहर निकली, कार में चढ़ी, सब बातें वहां की वहां रह गई, यहाँ की बातें यहाँ। यहाँ आई तो योग का वायुमंडल लगा पड़ा है। सब बाबा की याद में बैठे तो फौरन आत्मा को टाइम का भी खींचा और संगठन का भी खींचा। तो बाबा के हाल में आते ही अनेक आत्माओं की योग शक्ति से सामने कोई भी एक आत्मा आएगी तो उसको खिंचाव होगा, कशिश होती है। बाप से मिलने की कशिश होती है, बाप समान स्थिति की कशिश होती है। फिर हम परम धाम का भी अनुभव कर लेते हैं। चले जाएंगे वहां तो उसका अनुभव कौन करेगा, कौन किसको सुनाएगा। परंतु यहाँ बैठे बैठे जो हम परम धाम का अनुभव करते हैं, अपने को आत्मा समझ के दूर परम धाम में चले जाएंगे। ऐसे लगेगा मैं आत्मा बाप के साथ में बैठी हुई हूँ, मैं आत्मा बाप के साथ में बैठी हुई हूँ, मैं परम धाम वासी हूँ, जहाँ मैं न्यारी हूँ, दे और दे के सब संबंधों से न्यारी, वैभवों से न्यारी, सुख दुख की अनेक बातों से न्यारी। कितना भी गहरा दुख आया होगा चार दिन पहले, पर जब हम अनुभव करते हैं योग में अपनी शांति धाम का, तो कितना भी गहरा दुख होगा ना, वो सब खत्म हो जाए।
क्योंकि परम धाम में ये साथी संबंधी ये सुख दुख का पाठ है ही नहीं। तो ओरिजिनल मेरा धाम शांति धाम है, जो सुख दुख से न्यारा है, जिसमें दुख का नाम निशान नहीं है। हम आत्मा अपने पिता के साथ में रहते अशरीरी रूप में। अशरीरी रूप माना ओरिजिनल हमारी स्थिति, शक्तिशाली स्थिति। तो बाबा कहते बार बार उसको स्मृति में ले आओ। तो देह के साथ जो हमारा संबंध जुटा हुआ है, गहराई में रस्से बंधे हुए हैं, तो ये हमारे रस्से ढीले होते जाएंगे। हमको मालूम है संसार माना खेल रहा है सुख और दुख का, इसमें सुख भी देखेंगे अल्पकाल का और दुख भी देखेंगे। क्यों हम देख रहे हैं सभी, रात भी देखते हैं तो दिन भी देखते हैं हम, रात को हम देखते हैं, दिन में कोई और देखता है, ऐसा तो ड्रामा बना हुआ नहीं है। जो दिन को देखता है वही रात को देखता है, जो सोता है वही जागता है, जो जागता है वही सोता है। तो सृष्टि का नियम है, सुख दुख के चक्कर से हमको निकलना ही है, परंतु परम धाम की स्मृति बार बार रखनी है। इस ज्ञान ने हमको डिटैच बनना सिखला दिया। ओरिजिनल अवस्था का बार बार अनुभव करो, चिंतन करो कि मैं आत्मा परम धाम में कैसी हूँ, किस स्थिति में हूँ और किसके साथ रहती हूँ। ऊंचे ते ऊंचे धाम की भी स्मृति हो, ऊंचे ते ऊंचे बाप की भी स्मृति हो और अपनी ऊंची स्थिति का भी ज्ञान हो। तो डिटैच होने का जितना हम अभ्यास करेंगे उतना हम यहाँ भी प्रवृत्ति में रहते, संसार में रहते, अनेक प्रकार की सब बातें होते हुए भी न्यारे रहेंगे। कोई बहुत पैसे वाला होगा, धनवान होगा, बड़े महल होंगे, तो उनको जरा भी अपने महल के आकर्षण नहीं रहेंगे, क्योंकि वो उसके बीच में न्यारा है। ये तो अल्प काल के लिए, इस शरीर के लिए, हाँ, साधन हर एक को अपने अपने हिसाब किताब से मिले हुए हैं, पर ये चीज़ मेरी आई नहीं है, ओरिजिनल नहीं है, न मुझे यहाँ रहना है। बड़े महलों में रहते हुए न्यारी अवस्था, लगाव नहीं बिल्कुल। परिवार में अनेक साथी होंगे, लेकिन उसको महसूस नहीं होगा मेरे ये सब साथी है, मेरा सदा का साथी बाप है। सोएंगी तो बाप के साथ में, बाप के याद में, उठेंगी तो याद में उठेंगी, और कर्म करेंगी निमित्त बन करके फिर कर्म करें। मैं निमित्त हूँ, ये सब चीज़ें मेरे साथ में है नहीं। हमने बाबा को प्रैक्टिकल में देखा। जब लौकिक में बाबा की जीवन थी तो भी मैंने देखा, ये बाल्यावस्था में मेरे को कोई भाग्य मिला हुआ था। बिल्कुल बाबा के घर के पास में मेरा घर था, तो हम बाल्यावस्था में बाबा के घर में जाया आया करते थे। बाबा कलकत्ते में ज्वेलर बहुत बड़ा, तो बाबा तो हमारे से बहुत बड़ा, हम 10-11 साल के एज में आए। सामने घर होने के कारण आज ये फंक्शन हुआ, आज ये गुरु आ गए, आज फलाना आया, हम भी चले आते थे। कोई निमंत्रण थोड़ी उस समय मिलता था। जैसे होते ना बच्चे गली मोहल्ले में रहती है तो भाई गली में ये प्रोग्राम है, चले जाते थे, मना तो कोई करता भी नहीं था। तो उस समय में जो मैंने देखा बाबा को, कितना शानदार आदमी, क्या बाबा की पर्सनालिटी, और उसमें चेंज बाबा ने नहीं लाई है, ड्रेस भी वही रखी है, कुर्ता पैजामा या कुर्ता और सलवार धोती जो पहले पहनते थे वही पहने। बाबा कहते थे हंस करके, बाबा अगर मेरी ड्रेस चेंज करावे ना तो कई भगत आत्माएं साक्षात्कार में मूंझ जाएंगी, क्योंकि साकार में तो बाबा को धोती पड़ी हुई है, कुर्ता और धोती है, और ये ड्रेस बाबा की चली आ रही है, बाबा ने चेंज नहीं की। और इस धोती और कुर्ते के अंदर ही आलमेटी ने साक्षात्कार कराया कि ये रथ, ये मेरा रथ है, मैंने इसको निमित्त बनाया है, ये इनका चौरासीवां जन्म है। चौरासीवां जन्म है ना लास्ट जन्म, तो जिसका लास्ट जन्म इतना ऊंचा, उसका फर्स्ट जन्म कैसा होगा? लास्ट जन्म भी ऊंचे ते ऊंचा, ज्वेलर, बड़े अच्छे घर में ठाठ में रहता था, दान धर्म की तो एकदम बड़ी दिल थी, दरिया, साधु संतों को खिलाते ही रहते थे, जैसे पहले ही साधु संतों का कोई अब्बा बैठा है। आए दिन बाबा के घर में खाने के लिए बड़े बड़े साधु संत आ जाते थे। तो बाबा की दिल दान में भी बड़ी, गरीबों को दान करना, ये करना, गिनती नहीं करना। और कभी बाबा अपने प्रवृत्ति में रहा ना, बाबा ने कभी अपने लाइफ में गुस्सा नहीं किया। वंडर लगता है साठ साल की उम्र हुई, घर में कई बातें होती है जो पसंद में न भी होती है, तो कोई ना कोई बात में स्त्री गुस्से हो जाएंगी, कभी बहू नाराज हो जाएंगी, कभी बेटा नाराज हो जाएगा, बहन नाराज हो जाएंगी। लेकिन हमने बाबा के बारे में जो सुना, देखा भी, पर तो जो सुना अधिक, तो बाबा ने अपने लाइफ में कभी गुस्सा नहीं किया, किसी के ऊपर भी, नौकर चाकरों के ऊपर भी गुस्सा नहीं। छोटे छोटे बच्चे होते हैं ना, दुकान में आते हैं, जो नौकर होते हैं उनके बच्चे, फिर उनके बच्चे दुकान में आकर के कुछ न कुछ चुरा के ले जाते हैं। और बाबा को महसूस होता है ये चीज़ मैं यहाँ रख करके सामने ग्राहक से बात करने गया, कार के आगे जाना पड़ता है, कार तो रोड पर ही करी रहेंगी, उनको दिखाने के लिए दूसरा स्थान बना हुआ वहाँ दिखाती है ज्वेलरी वगैरह। इसी बीच में बाबा के उससे गद्दी से कोई चीज़ चली जाती है। बाबा आकर के ऐसे ऐसे करके देखता है तो वो चीज़ नहीं है। बाबा ने खुद डब्बियाँ खोली हुई होती है, मालूम होता है ये मैंने खोली, ये मैंने खोली, ये रखी है, ये है नहीं। तो बाबा पहले चारों ओर देखेगा कौन कौन आज दुकान के अंदर आया है एक घंटे के अंदर। फिर बाबा समझ जाएगा फलाना नौकर उसके बच्चे आए थे, वो खेल कूद कर रहे थे। तो हो सकता है कि खेल कूद में ऐसी चीज़ उनको क्या समझ में आएगा, कोई बहुत बड़ी कीमती चीज़ है, कोई चीज़ अच्छी लगी होंगी उठा ली होंगी। तो बाबा उसके नौकर को भी नहीं बुलाएगा, पहले डायरेक्ट बच्चों को बुला के गोदी में बिठा के टोली के पहले ही बाग से दे देंगे, जैसे बच्चों ने बहुत अच्छा काम किया है। ओम शांति। नहीं अभी, अरे ओम शांति नहीं है फाइनल। ओम शांति। तो बाबा की बात चल रही थी कि बाबा क्या करता था। नुकसान हुआ बाबा के दुकान से, कुछ बच्चों ने चीज़ें उठा ली, तो बाबा कैसे पकड़े। तो बाबा कार में बैठा, थोड़े टाइम के बाद बाबा ने कहा कि ये जो बच्चे दुकान पर हैं ना, उनको मेरे कार में भेजो, मैं बाबा इनको घुमा के ले आता है। घुमाने फिराने के लिए दोनों बच्चों को कार में बिठाया, फिर वहाँ जा कर के बाज़ार में से इसको खिलाया, बिस्किट खिलाया, चॉकलेट दिलाया, जो बच्चों की पसंद की चीज़ें वो दिला दिला करके पेट भरपूर कर दिया। फिर बाबा लेके आया घर में, उनके घर में। फिर बाबा ने बिठा करके फिर पूछा, बच्चे तुम आज आए थे ना दुकान पर, तो आपने देखा तो बाबा के उस दुकान में जहाँ बाबा गद्दी पर बैठते हैं, ऐसे ऐसे करके उसको अपना बना करके, और बाबा ने ये डब्बियाँ खोली रखी, तुमने देखी? तो बाबा ने क्या किया, बड़े को अलग कर दिया, छोटे को अलग करके छोटे से पूछा, तो छोटे ने कहा कि हाँ मैंने देखी। फिर कहाँ गई? कहता है जो मेरा बड़ा भाई है ना उसने उठा ली। फिर कहाँ की, कहाँ रखी? तो कहा वो जो डब्बी है ना ऐसे ऊपर में ऐसे फेंक दी है। तो कहा तुमने देखी? कहा हाँ मैंने देखी। तुम उतार सकते हो? कहा हाँ मैं उतार सकता हूँ। अच्छा फिर चलो कुछ उठाओ, साधन साधन दिया बाबा ने, कहो जाओ ऊपर से लेके आओ। सहज ही सहज उसको लेके आया। सहज ही सहज जो बाबा की कीमती चीज थी, बच्चों को क्या पता हीरे क्या होते हैं, तो डब्बी में हीरा था, सहज ही सहज बाबा को हीरा ला के दे दिया। फिर बड़े से पूछा तो उसने भी एकदम से सामने से कहा हाँ मैंने उठाया। कहाँ किया? इधर फेंका। बाबा ने कहा चलो लेके आओ। जब चढ़ा तो बोला अभी है नहीं, पहले मैंने तो यहीं फेंका था, मैंने तो यहीं फेंका था। बाबा ने कहा फिर कहाँ गया? कहा पता नहीं किसने उठा लिया, बच्चा था अनजान था, बोल दिया। फिर बाबा ने उनको कुछ भी डांटा नहीं, उसके फादर को, उसके मदर को, किसी को कुछ भी उलेना नहीं दिया। बाबा अपना काम करके आ गया। उन्होंने टोली का बॉक्स दे दिया, बच्चे को भी दिया, छोटे को भी दिया, बड़े को भी दिया। बाबा आ गया। तो जो उनका पिताजी था उनको बहुत फील हुआ, वो तो रोने लग गया कि मैं इस दुकान पर मेरे बच्चों ने ऐसा काम किया है। बाबा को कहा बाबा आप मुझे बता देते तो मैं तो आज मार करके पूरा कर देता था। बाबा ने कहा मैं जानता हूँ तुम उनके पिता हो ना, तुमको ये गुस्सा आएगा, परंतु बाबा को तो अपना काम लेना था बच्चों से, तो बाबा को तो प्यार देना ही था। तो बाबा ने प्यार दिया और प्यार से वो चीज़ मिल गई। तो आप लोग मार देना जानते हो परंतु प्यार देना जानते ही नहीं हो। ये मैंने दिखा दिया कि देखो मैंने प्यार दिया, प्यार से मुझे मेरी चीज़ मिल गई। और फिर हमने उसके रिटर्न में बाबा ने अच्छे अच्छे टोली के बॉक्स उनको भी खर्ची दी, उसको भी खर्ची दी। तो बाबा कभी भी चाहे नौकर हो चाहे चाकर हो, कोई बच्चे को नौकर चाकर समझ करके नहीं चलाते थे, न नौकर के साथ ऐसा व्यवहार करते थे, उनके साथ भी अच्छा व्यवहार। कभी किसी मौके पर उनको जाना है, बहन की शादी है, फलाने की शादी है, उसको पैसे की ज़रूरत है, पर मांग नहीं सकता है, शर्म आता है उसको कि अभी मेरे बहन की शादी है, मैं ये बाबा से कैसे मांगूं, तनख्वाह मुझे टाइम पर बाबा देता ही है, तो मैं अभी जा रहा हूँ, मैं कैसे मांगूं।
परंतु बाबा सामने से पूछेगा, बच्चे तुम जा रहे हो? हाँ बाबा मैं जा रहा हूँ। बस एक सेकंड बाबा के सामने खड़ा रहेगा ना, बाबा समझ जाएगा कि ये घर की तरफ जा रहा है, इसको ज़रूर वहाँ के लिए आवश्यकता रहेगी कुछ पैसे की। बाबा सामने से उसके दिल ले लेता था। तो सामने से जब बाबा दिल ले लेता है तो जिसको आवश्यकता होती है उनको तो अंदर से खुशी हो जाती है कि भाई मेरा सवाल पूरा हो रहा है। तो कहा बाबा आप तो जान गए, समझ गए, तो मैं ऐसे मौके पर जा रहा हूँ जबकि मुझे कुछ देना भी है वहाँ। अच्छा बच्चे कोई बात नहीं, तुम ले जाओ। बाबा पहले से उसकी दिल पूरी कर लेता था। चिल्ला चिल्ला के बाबा ने पैसा कभी दिया ही नहीं, यानी दाता वाले संस्कार। मैं जितनी भी बातें बिरजेंद्र दादी बाबा की बहू उनके मुख से जितनी भी बातें सुनती थी, मेरा बार बार सोच चलता था कि संसार में इंसान तो बहुत होती है, अच्छे से अच्छे भी होते हैं, पर बाबा के जो भी संस्कार है, ये कैसे रॉयल संस्कार, ये लक्ष्मी नारायण की आदि आत्मा चक्कर लगाती लगाती चौरासवें जन्म में, अंतिम जन्म, अंतिम जन्म में इंसान बना हुआ है, भले ज्वेलर है, भगत बुद्धि है, परंतु है तो इंसानों के बीच में ना, कोई देवताओं के बीच में तो नहीं है ना। लेकिन फिर भी बाबा के फ्राक वाले संस्कार, दान धर्म तो बाबा के गले से दरिया के माफे होता ही रहता था। जो अतिथि आता था बाबा के घर से खा पी करके जाता था। तो सब में रॉयल संस्कार, दातापन के संस्कार, दुख न देने के संस्कार, कोई को भी दुख न मिले। एक बार बाबा की बात बताते तो उनकी बाबा की सास थी, वो मातेली सास थी, तो बाबा ने हंसी कुदी में पहली बार बाबा ने ऐसी हंसी कुदी की, तो उनको सामने से कहा, हाँ तो मेरी मातेली हो ना, मातेली सास हो ना, कुछ ऐसे बोला होगा। तो उसको फील नहीं हुआ, सास को फील नहीं हुआ, क्योंकि बाबा के मिजाज को वो जानती थी। मुस्कुरा करके चली गई। थोड़े समय के बाद बाबा ने कह दिया तो मैं आज खाना नहीं खाऊंगा। उसके घर में ही खाना था। तो सभी ने कहा बाबा पहले तो आपने कहा नहीं मैं नहीं खाऊंगा, अभी आपको बैठे बैठे क्या हुआ जो आप कहते मैं खाना नहीं खाऊंगा? सारा खाना आपके लिए तैयार है, सब बैठे हुए आप खाएंगे तो सभी खाएंगे। बाबा ने कहा नहीं आज तो मैं नहीं खाऊंगा। क्यों नहीं खाऊंगा?
बहुत प्यार से सबने पूछा, हमको संकल्प आता है, आप क्यों नहीं खाते, हम समझते हैं। फिर बाबा ने कहा, मैंने ऐसा शब्द क्यों बोला, उसको दुख हुआ, उसको फील हुआ, इसलिए मैं नहीं खाऊंगा। यानी बाबा भक्ति मार्ग में अज्ञान है तो भी बाबा अपने संकल्प के और किसी को दुख न मिले। तो मैं कहती हूँ लक्ष्मी नारायण वाली आत्मा अंत में आई है, चौरासवें जन्म, चौरासवें गरी, लास्ट गरी, उसमें ये संस्कार। तो दान धर्म के भी संस्कार हैं, परिवार को सुख देने के भी संस्कार है, और धन बहुत होते हुए भी बाबा ऐसा था जैसे कि धन से डिटैचमेंट नहीं, अटैचमेंट नहीं, धन से डिटैचमेंट है। रहते हुए भी परिवार में न्यारा ही न्यारा रहता था, इसलिए सारे परिवार का प्यार भी खींच लिया। लेकिन परिवार के बीच में बाबा सदा ही न्यारा रहा, किसी विशेष आत्मा से विशेष प्यार नहीं रहा, सब विशेष ही थे। सबको बाबा ने उनके विशेषताओं से देखा और उनसे काम लिया। तो कहते हैं बाबा घर के अंदर रहते हुए भी सब घर वालों से बिल्कुल न्यारा था और साधना में पक्का, व्रत जो रखा वो पक्का, गीता पढ़ता था, नित्य नेम से पढ़ता था, कभी भी बाबा ने गीता पढ़ना मिस नहीं किया होगा, चाहे वो ट्रेन में जाता है चाहे प्लेन में जाता है, पर गीता माता साथ में, गीता पढ़ करके फिर वचन लेता, फिर भोजन पान करता है। तो ऐसे नियम अज्ञान काल में भी पक्के हो, चौरासवें जन्म में भी, तो आद के संस्कार बाबा के कैसे होंगे, राजा ठाठ के प्रारब्ध कितनी पक्की होंगी। जब नियमों में पक्का है उसकी प्रारब्ध है। तो लक्ष्मी नारायण कंप्लीट सुखों से भरपूर, तन का भी सुख तो मन का भी सुख तो धन का भी सुख, संबंध का सुख, प्रजा का, सब प्रकार का सुख। यहाँ एक सुख होता है, एक नहीं होता है। किसी के पास धन होता है तो चोरी भी हो जाता है, तो दुख लगा ना। किसी के पास बच्ची है, बच्चा है, दोनों खुश है, पर बच्चा चला जाता है फिर दुख आ जाता है ना। किसकी स्त्री पहले मर जाती है तो भी दुख होता है ना। कोई के घर में कुछ ऐसा हादसा हो जाता है, दुख होता है ना। लेकिन हमने देखा बाबा के परिवार में ये सब बातें ऐसी आई नहीं, आई नहीं किस्मत। इसलिए बाबा से बाबा का परिवार खुश था, बाबा उनसे खुश था। पर खुशी में रहते हुए भी बाबा में न्यारापन था, भक्ति के संस्कार। ये सब भगवान का है, मैं भी भगवान का हूँ, ये सब भगवान का है, ऐसी धारणा में पक्का। दान का संकल्प किया तो संकल्प को कभी भी वापस नहीं लिया।
एक बार बाबा की बच्ची थी निर्मल शांता, जो इस समय भी हमारे पास मौजूद है बाबा की ये सौगात, भले कलकत्ता में रहती है परंतु आती जाती है, साल में दो तीन बार तो मधुबन में ही रहती है, तीन तीन चार चार मास रह करके फिर ज़रूरी सेवा के लिए कलकत्ता में चली जाती है। तो वो कहती थी, तो बाबा इतना दिल का बड़ा था कि हमारी छोटी बहन वो देखती रहती थी, तो आज मम्मी ने दान किया, आज डैडी ने दान किया, और आपस में बातें करते रहते हैं कि जो यहाँ दान करेंगे ना, सोना दान करेगा उसको सतयुग में भी, सतयुग में भविष्य में सोना मिलेगा, जो चांदी दान करेगा उसको चांदी मिलेगी, जो अन्न दान करेगा उसको अन्न मिलेगा। ऐसे ऐसे जैसे घर में बातें होती है, तो उस बच्ची के मन में भी कुछ आ गया, तो उसको सोने की चूड़ियाँ पड़ी थी। तो एक बार ब्राह्मण आया और उनके घर में खाना खाने, तो खाना खा करके जब वो जाने लगा ना, तो वो बच्ची उसके पीछे पीछे गई, पीछे पीछे वो गली में पहुंच करके फिर चूड़ियाँ उतार के उसको दे दी। तो उसने कहा नहीं नहीं बच्ची, देखो मैं तो तुम्हारा हूँ ही, आता जाता रहता हूँ, तुमने अपने डैडी से पूछा नहीं, मम्मी से पूछा नहीं, मैं तुम्हारे से ये चीज़ नहीं ले सकता हूँ, तुम ये पहने रखो, तुम अपने मम्मी डैडी से बात करो, मम्मी डैडी कहे तो हाँ दे देना, फिर तुम मेरे को देंगे, मैं फिर मैं ले लूँगा। उसने कहा मैंने तो संकल्प किया है ना, मेरी चीज़ है ना, मैं कोई मम्मी डैडी से थोड़ी चीज़ लेती हूँ, मेरी चीज़ है, मैं देती हूँ। वो कहे नहीं हम नहीं लेंगे। आखिर बात पहुंच गई घर में, तो बाप ने कहा चलो बच्चे ने संकल्प किया है ना, कोई बात नहीं, ले जाओ। ब्राह्मण को कहा तुम ले जाओ, तो वो बेचारा बाबा को देखने लगा कि बाबा कैसे कहते हैं ले जाओ। फिर माँ से बात की तो माँ ने भी कहा कोई बात नहीं, बच्ची ने, मेरी बच्ची ने दान किया ना, ले जाओ तुम ले जाओ। सोना भी ऐसे दान करते जैसे क्या उनके अंदर में होती है, है तो पुराने आत्मा आदि आत्मा तो उनके संस्कारों में भी रॉयल्टी। फिर उनको वो चीज़ें सोने की चूड़ियाँ उसको मिल गई ब्राह्मण को। आप जान सकते हो ब्राह्मण के मन में बाबा के प्रति, बाबा के परिवार के लिए कितना होगा। ऐसे रॉयल्टी के संस्कार। दान धर्म में भी बाबा को ईगो का नहीं, जैसे कि पता नहीं कौन दे रहा है कौन ले रहा है, किसके भागे ये सब आ रहा है, तो मैं किसी को खिलाने वाला कौन हूँ। कभी बाबा को ईगो नहीं आता था तो मैं करने वाला हूँ, मैं पन तो था ही नहीं। सारे यज्ञ का इतने बड़े बड़े काम हो गए, यज्ञ में सरेंडर कंप्लीट बाबा, एक नहीं पर ऐसे आठ दस परिवार सरेंडर हो गए, बाबा को फॉलो किया फौरन।
तो भी देखो बाबा को ईगो नहीं, बाबा करा रहा है, बाबा का यज्ञ बाबा अपने बच्चों से करा रहा है, बाबा अपने बच्चों से बागे बना रहा है। तो बाबा उसी धारणाओं में रहता था ना, तो बाबा के बुद्धि में शिव बाबा का भले ही ज्ञान नहीं था, पर भगवान के प्रति भावना। इसलिए बाबा ने जो कुछ काम किया, जैसा भी काम किया, भावना से किया, धारणा से किया। और कभी भी दान की हुई चीज को वापस लेना, वो रखना, ये एक माँ पाप समझ में आता है कि ऐसे क्यों करे। जो दान दिया सो दिया, फिर उसको वापस कैसे ले आवे। तो बाबा की धारणा आज दिन तक, लास्ट तक भी हम देखते रहे, लास्ट जन्म लास्ट टाइम है। तो इतने बड़े यज्ञ के कारोबार में तो ऐसी बहुत बातें होती हैं, परंतु बाबा की फरागदिली बाबा के साथ थी। यज्ञ के प्रति भी हर कार्य, इतने बच्चों को पाला पोसा, कैसे खिलाया। तो एक विशेषता हमने देखी जिसका असर सभी बच्चों के मन में था कि बाबा जो खुद खाएगा वो, वो जरूर खिलाएगा, न खाएगा तो न भी खिलाए, पर जो खाएगा ना तो उसके लिए बाबा के मन में रहता है मेरे बच्चों ने नहीं खाया, मम्मा ये बच्चों को खिलाए, मम्मा ये बच्चों बच्चों को इतना याद करता है, बात मत पूछो। खाता अपने रूम में अकेले, बिरजंद्रा दादी बाबा की लौकिक में बहू या दूसरी बहू या बेटा या बेटी, कोई ना कोई बाबा के नज़दीक रहता ही था। अब किसी को तो पता नहीं बाबा ऊपर में क्या खाता है क्या नहीं खाता है, पर बाबा खा नहीं सकता। बाबा कहेंगे बच्ची पहले जाओ बच्चों को ये चीज़ जाके खिलाओ, इतना है, इतना अंदाज है, जाओ जाके खिलाओ। कोई अच्छी चीज़ बनेगी ना तो बाबा के जैसे अपने पेट जाए बच्चे है, अपने पेट में न डाल करके पहले बच्चों के पेट में पड़े। तो हम सारी उम्र देखते रहे बाबा को कितना हम बच्चों के लिए प्यार है। इसलिए जिस समय बेगरी लाइफ आई ना तो हम सब कुर्बानी करने लगे कि नहीं, जैसे बाबा ने न खा करके भी हमको खिलाया, हर समस्या का बाबा ने सामना किया हम बच्चों के खातिर ही। तो हम बच्चों के सामने भी जो यज्ञ के प्रति आ जाती है परीक्षा, तो उसमें भी हमको पार होना है। हम भी न खा करके पहले शिव बाबा के यज्ञ में डालेंगे, पीछे हम खाएंगे। यज्ञ के प्रति एक भाव बैठ गया कि भगवान के यज्ञ की पहले सेवा करनी है, पीछे खाना है। भगवान ने हम बच्चों को निमित्त बनाए हैं, हम इस यज्ञ के ब्राह्मण हैं। ब्राह्मणों का काम है, हाँ, यज्ञ के प्रति बनाना भी होता है, खाना भी होता है, खिलाना भी होता है, पर सच्ची नियत से। बाबा ने सच्ची नियत से सब सुहा कर दिया, कोई कौड़ी भी नहीं रखी अपने लिए। नहीं तो मनुष्य कहेगा चलो इतना तो मैं देता हूँ, इतना रखा रहे आई बेल के लिए।
बाबा ने आई वेल को देखा, आई वेल क्या होती है, वो जो आएंगी वो सामना हम भी करेंगे, बच्चे भी करेंगे। भावना से सबका काम किया। इसलिए सारे यज्ञ के अंदर अनेक प्रकार के विघ्न आए, परंतु विघ्नों में साथ किन्होंने दिया? फिर भी बच्चों ने दिया, क्योंकि बच्चों के मन में बाबा के लिए बहुत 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 गहरा प्रभाव था कि बाबा खुद न खा करके हमको खिलाता है, तो हम कैसे खाएंगे? बाबा के सामने रहते हम खा सकते हैं। इसलिए 14 साल बाबा के साथ बेगरी लाइफ में भी साथ दिया और अच्छी शानदार जब स्थिति थी, बहुत कुछ था यज्ञ में, तो भी हम बच्चों ने साथ। ऐसा बाबा ने सुंदर पाठ पढ़ा दिया नष्ट मुआ बनने का। बच्चे तुम यहाँ क्यों आए हो? बार बार पूछता, बच्चे तुम यहाँ क्यों आए हो? देखो बाबा वाला उत्तर किसको आता है, क्यों आए हो? भाइयों में से पहले उत्तर दो, इसमें नए नए भाई बहुत हैं। हाँ, पाठ बजाने के लिए, हाँ जाने के लिए आए हो, कमाल है, फिर आए क्यों? <laughs> अगर जाना ही है तुमको तो आए क्यों? <laughs> कुछ और राज है। उठ खड़े हो जाओ। हाँ देखो ये मर चुका है ना बेचारा, तब बोल रहा है। <laughs> कहता है हम जीते जी मरने के लिए आए हैं। तो जीते जी मरना माना क्या होता है? हम प्रभु के बन गए तो हम इस संसार से मर गए, अपने तन से भी मर गए। क्योंकि आत्मा अजर अमर अविनाशी है, मैं शरीर तो हूं नहीं, मैं शरीर से डिटैच हो गई। ये मेरे शरीर का नाम है, ये मेरे शरीर का रूप है, ये मेरे शरीर के साथी है, परंतु इस शरीर को धारण करने वाली मैं आत्मा वो तो हूँ ही अजर अमर अविनाशी। मैं मरती नहीं, न मैं घटती हूँ न मैं बढ़ती हूँ, मैं अविनाशी आत्मा हूँ। देह तो है ही छोड़ने की चीज, आज नहीं छूटेंगे तो कल छूटेंगे। खेल है ना, खेल में तो ऐसे होगा आना और जाना, आना और जाना। तो मन जिसका उपराम होगा ना, उसको मरने समय कोई कष्ट नहीं होगा। वो अंदर ही ऐसे समझ रहा है ड्रामा पूरा हो रहा है मेरा, अब मैं वापस जा रहा हूँ। बोलेंगे अभी ऐसे, अब मैं वापस जा रही हूँ, आपको ये ये मेरा काम कर लेना है, मेरा मेरे ये ये तैयारी करना, बोल के भी जाएगा कहीं। तो मन जिसका उपराम होगा ना, उसका किसी भी वैभव में, वस्तुओं में, परिवार में मोह नहीं होगा अटका हुआ। घर में बैठा अभी घर से न्यारा रहेगा, तन में बैठा हुआ भी तन से न्यारा रहेगा। और मौत का उसको डर नहीं। मौत क्या, अज्ञान काल में मौत से डरते थे, आया ये मर गया बेचारा, अरे भाई मर क्या गया, अब हम क्या कहेंगे, मर थोड़ी गए हम, हम कहेंगे इस आत्मा ने शरीर छोड़ा। भाषा ही हमारी बदली हो गई। अज्ञान काल में हम कहते ये बेचारा मर गया, जैसे पता नहीं क्या हो गया, भाई क्या हुआ, आया था सोच गया खत्म, शरीर में आया वो चला गया। तो अब हमको मरने का डर नहीं, काल का भी डर नहीं। हम कोई ऐसा बुरा काम तो करते नहीं जो हमको काल ऐसा पीड़ा कराए, हमारे को तंग करे। हमको काल को जीतना है। काल माना समय आता है ना, घुट घुट के मरना पड़ता है। नहीं, हम पहले से तैयार है, भाई तुम क्यों हमको पकड़ के ले जाते हो, हम आप ही चलते हैं, तू चल, तुम आगे चल, मैं तुम्हारे पीछे पीछे आ रही हूँ। मौतों को भी ऐसे कहो, तुम हमारे पीछे पीछे, तुम आगे आगे, हम तुम्हारे पीछे पीछे आ रहे हैं, आप ही आएंगे, तुम क्यों पकड़ते हो हमको। यानी एकदम निर्भय। ये है खुशी खुशी से मरना। खुशी खुशी से मरना माना जरा भी घुट घुट के नहीं मरना। और हमारा बुद्धि हो किसी में भी नहीं होगा, चाहे वैभव हो, बहुत अच्छे अच्छे वैभव हो तुम्हारे पास, पर क्या करेंगे, वैभव को खाएंगे? किसने खाया? फ्रिज को खाया बैठ के? क्या फ्रिज लेके आया था ऊपर से? क्या कभी जाएगा फ्रिज ले जाएगा? जेवर पहन के आए थे ऊपर से, और जब मरेंगे तो जेवर पहन के जाएंगे। आपके घर वाले जब देखा इसने सांस छोड़ दिया तो धीरे धीरे बहू आएगी, बेटा आएगा, ये उतारते रहेंगे, गले का हार भी उतार, ये मुंदरी आए ये भी उतारो, वेस्ट चली जाएंगी। फिर भले वो बेटी को देंगे, बहन को देंगे, माँ को देंगे, भाई ये माँ की है, हाँ थोड़ा थोड़ा ले लो, पर उसी समय वो हमारा सब उतार देंगे। हम अपने शरीर को छोड़ देते तो जेवरों को कौन देखेगा? आंख खोल के देखेंगे कि जेवर बेवर कुछ नहीं है। एक दिन देखो, ड्रामा करो, सो जाओ, सबको पता लगे ये गई, ये सांस को रोक लो थोड़ा, फिर देखो कैसे कौन कौन आते हैं, क्या क्या करते हैं। दो मिनट में सफाई करके चले जाएंगे। और क्या करेंगे, ऊपर से सफेद चादर डाल देंगे, भाई मम्मी मर गई, बात ही खत्म, ना कोई देखेगा ना कोई सुनेगा। तो ऐसे तो हमारे सगे संबंधी हैं, वो ठहरे हुए हैं, कोई शरीर छोड़े तो उसका जो कुछ है ना वो हमारे हवाले हो जाए। कलयुग का जमाना ऐसा है, भूख भी बहुत है, गरीबी बहुत है, आवश्यकता बहुत है लोगों को। ऐसे सच्ची दिल वाला बहुत कोई मुश्किल होगा, जिसका माँ से इतना जिगरी प्यार होगा, कहेगा इसके सोने को हम क्या, चलो लेकर के उनका सफल कर देंगे, शिव बाबा के यज्ञ में स्वाहा कर देंगे। मेरी माँ गई थी, ये सब जेवर उसी समय का है, लो दादी इसको यज्ञ में स्वाहा कर दो। ऐसे कोई मुश्किल निस्वार्थी बालक होती है। तो हम बालकों में भी भरोसा नहीं रखते। सच्चा कोई का बालक हो, कोई हाथ उठाए तो मैं शक्ल देखना चाहती हूँ, ऐसा सच्चा बालक कौन जो माँ बाप की सच्ची दिल से सेवा करे। हाथ उठाते हैं, उस मौके पर मेरे को बुला लेना, मैं आके देखूंगी कि कौन कौन सच्चा है। <laughs> भाई देखो 12 बजे का टाइम होता है ना, तो हंसने हंसाने का होता है। तो मैं तो सचमुच आप लोगों से बाहर से मूड ऑफ करके आई थी। मैं कहा नहीं होंगे ही नहीं, होंगे ही नहीं, होंगे ही नहीं। <laughs> पर देखा नहीं, यहाँ तो झुंड बैठा है। फिर मेरी दिलियाँ बंद गई। तो मैं कहा फिर अब हम क्लास नहीं कराएंगे, रूह ध्यान करेंगे, रियलाइज करने का कोर्स पक्का करेंगे, कैसे हम नष्ट हुआ हो जाए। तो जीते जी हम अपने आप को करें, हम मरे पड़े हैं, ये सब कुछ गया पड़ा है, मेरा कुछ भी नहीं है, मेरा कुछ भी नहीं है। बाबा मैं आत्मा, मैं तो आपकी हूँ, मैं आपके पास आई की आई, आई की आई। रोज पाठ पक्का करो, बाबा बस मैं तो बैठी हूँ, मेरा कुछ भी नहीं है, कोई नहीं है, न मेरा पोतरा है, न मेरा दोतरा है, न मेरा फलाना है, न फलाना है, ये उन्हों की है बच्चे, मेरा कोई नहीं, मैं तो आपकी हो गई। क्यों ज्ञान हमको मिला ना, बहू को थोड़ी मिला। बहू और बेटे तो कहेंगे ये मेरी माँ है, ये मेरी सासू है, ये मेरी फलानी है। हमको पता है मैं आत्मा हूँ, न किसी की बहू हूँ, न किसी की सासू हूँ। मैं परम धाम के वासी हूँ, ऊपर से आई हूँ, फिर मुझे ऊपर जाना है। बोरी बिस्तर बिल्कुल बंद ही बंद हो, खुले ही नहीं कभी। समेटने की शक्ति है ना, कि चित्र में आठ शक्ति है, उसमें समेटने की शक्ति, हमारी समेटने की शक्ति हो। हमको जाना है, हमको जाना है। क्यों? भगवान बाप ने हमको बताया नाटक पूरा हो रहा है, ये सारा नाटक पूरा हो रहा है। हम दादी के द्वारा देखते हैं कि हर रोज नई नई बात, हर रोज नई। अरे दादी आप रात को नींद भी नहीं करते हो और नींद सारी रात फिटी रहती है, तबीयत के कारण भी खांसी थोड़ा होता है, परंतु सुबह को उठो तो विचार सागर मतन ताज़ा। आज बाबा ने मुझे ये कहा, 2 बजे से लेके बाबा ने मुझे सोने नहीं दिया। बच्ची ये कराओ, ये कराओ, ये कराओ, जैसे भगवान किसी के पीछे ही पड़ गया है कि ये उनको उठाओ, कुंभकर्ण को उठाओ, गांव में बहुत मेरे बच्चे हैं, उनको उठाओ, जगाओ, भेजो। बच्ची रोज नई नई बात लेके आती है। तो हम समझते, देखो बाबा ने जिसको निमित्त बनाया उसको सोने नहीं देता। हम तो आराम से सो जाते हैं, सुबह को उठ जाते हैं, हमको इतने संकल्प नहीं आते जितना वो जिम्मेवार है ना। जरूर बाबा एक को ऐसा टच करेगा जिसकी वाणी के द्वारा काम होगा। तो दादी खुद भी ऐसे बैठी है उपराम शरीर से, घर जाने की तैयारी, बाबा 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 मन में लगा हुआ है, इतना कुछ बाबा के यज्ञ में आता है जाता है। तो दादी का किसी में भी संकल्प जाता है। मकान बनते रहते बनते रहते, बुद्धि में क्या बाबा के बच्चों के लिए बना है, बच्चे बहुत आएंगे, भाई लोग बहुत आएंगे, माताएं तो आई है, उनके कमरे दादी ने बनवा लिए हैं, एक एक कमरे में काफी कमरे बना लिए हैं, बाथरूम वगैरह सब सेल्वेशन। पैसा आता है किस लिए?
एक ही ये संस्था है जो सेवा के लिए पैसा फटाफट लगा देती है। अभी भाइयों के हाल बने हुए हैं तो ऊपर भी बन रहे हैं, तो उनमें भी इतने कमरे होने चाहिए जो उनको रहने वालों को आराम मिले, क्योंकि और भी बाबा के बच्चे बढ़ेंगे, कम नहीं होंगे। लास्ट दिन जब बाबा ने 18 तारीख शरीर छोड़ा है, तो शरीर छोड़ने से पहले ही 6 मास पहले ही बाबा ने बोल दिया था कि बच्ची ये ब्रह्मा बाबा भी चला जाएगा। 6 मास पहले बोलता है ये ब्रह्मा बाबा भी चला जाएगा, लेकिन तुम्हारा ये यज्ञ दिनों दिन दिनों दिन वृद्धि को पाता रहेगा, बच्चे आते रहेंगे, तुम्हारे को ये सेवा करते रहनी है। अवस्था कैसी बनानी है, सेवा कैसी करनी है, प्रबंध कैसा रचना है बच्चों के लिए। दादी की अंगुली पकड़ करके 17 तारीख है या 16 तारीख अंगुली पकड़ करके थी नहीं यहाँ, बॉम्बे में थी, शिवा बॉम्बे में करती थी, पर विशेष बाबा ने उसको रोक लिया 2 दिन पहले। रोक करके अंगुली पकड़ करके बाबा ने सारा चक्कर लगाया। बच्ची बच्चे बहुत आने वाले हैं, उनके लिए अनाज भी चाहिए, इतना इतना अनाज रखना है तुमको, इतना इतना कोयला मंगाना, हर साल तुमको वहां से कलकत्ता की तरफ से कोयले मंगाने हैं, इतना इतना ये करना, सब डायरेक्शन मकान का, कोयलों का और अनाज का सब डायरेक्शन दिया। तो दादी ने सोचा मैं तो यहाँ रहती नहीं हूँ, मैं तो बॉम्बे में रहती हूँ, लिटरेचर छपता था, दादी बॉम्बे में थी, पर हमारी दीदी यहाँ थी। ठीक है दीदी कलकत्ते में गई है सेवा करने, आएंगी तो मैं बता दूंगी। वो सुन रही है पर बुद्धि में ये है कि दीदी आएंगी ना मैं उसको बता दूंगी। 6 मास पहले बाबा ने अपने जाने का इशारा क्लियर दे दिया, पर ऐसे ढंग से दिया जो हमारे बच्चों की बुद्धि ने ये काम नहीं किया कि कहाँ जाने के लिए बाबा तैयारी कर रहा है, ये बाबा भी चला जाएगा, तुमको ये कार्य करते रहना है, ऐसे ऐसे करना है, ऐसे ऐसे करना है। 6 मास के बाद वो 18 तारीख का दिन आते हैं, 17 तारीख बाबा ने फिर दादी को ये डायरेक्शन दिया। 17 तारीख भी कुछ पत्र वगैरह आए थे, उनका उत्तर दिया सबको, परंतु जैसे कि बाबा साइलेंस की उसमें चल गया। 18 तारीख का बिल्कुल साइलेंस। 18 तारीख की बाबा को इंटरनल प्रेरणा हो गई होंगी, आलमाइटी बाबा ने कुछ इशारा दिया होगा। तो 18 तारीख के सुबह को मॉर्निंग क्लास में आया है। वो दिन ऐसा था जो सारा टाइम क्लास का मौन में रहा। आज दिन तक ऐसा दिन नहीं आया था जो बाबा क्लास में आवे और वाणी न चलावे, ऐसा कभी हुआ ही नहीं था। पर वो दिन ऐसा आया जो मौन में बाबा रहा, सबको योग की दृष्टि देता रहा, देता रहा, इधर उधर सबको। क्लास छोटा था, कोई बड़ा नहीं था, इतना बड़ा हाल तो था ही नहीं उस समय में। तो सबको दृष्टि देता देता साइलेंस में फिर उठ खड़े हो गए।
वो सकाश बाबा ने अपन को भी दी, दूसरों को भी दी। बाबा की वृत्ति अंदर ऐसी थी उपराम बिल्कुल। फिर बाबा ने तीन शब्द बोले उसी दिन, बच्चों को निराकारी, निर्विकारी और निरअहंकारी रहना है। तीन शब्द समझो गीता ज्ञान का पूरा सार। निराकारी स्थिति में रहना है, मन आत्मक स्मृति में रहना है, देव के भान को छोड़ देना है। फिर निर्विकारी बनना है, कंप्लीट निर्विकारी बनना है, क्योंकि निर्विकारी दुनिया में जाना है, देवता बनना है, देवता ही दुनिया में जाना है, देवता ही चोला धारण करना है, तो कंप्लीट निर्विकारी बनना है। और तीसरा कि निरअहंकारी बनना है, चाहे कितना भी ऊंचा पाठ हो, ब्रह्मा बाप जैसा ऊंचा पाठ हो जगत में, सबसे नंबर वन ब्रह्मा की आत्मा, सबसे शिव बाबा तो निराकार, पर साकार में कौन? कृष्ण को नहीं कहेंगे, लक्ष्मी नारायण को नहीं कहेंगे, ये बना तब तो वो बना। तो ब्रह्मा है सारे जगत का कंबाइंड माता पिता। तो बाबा ब्रह्मा को भी परमात्मा का इशारा कैसे मिलता है? बाबा उसी समय भी सबको दृष्टि देते, तीन शब्द बोल के, और फिर सीधा क्लास से ऐसे चलते चलते अपने रूम में पहुंच गए। उसमें भी बाबा बिल्कुल साइलेंस में। वो दिन ऐसा था जैसे बाबा मौन में है। बाबा अपना योग बल अंदर यूज कर रहा था कि अंतिम शरीर हमारा योग से ही छूटे, ऐसा कुछ बाबा की योजना होंगी। पुरुषार्थी आत्मा तो अपना प्लान बनाते हैं। फिर शाम का टाइम हुआ तो बाबा को ऐसे बच्चों का वाइब्रेशन आने लगा। दादी को बुलाया कि आज बाबा ने वाणी नहीं चलाई है ना, तो बच्चे ऐसे ऐसे बोल रहे हैं, बच्ची बच्चों का आवाज आ रहा है, तुम जाओ बच्चों को भोजन खिला के क्लास में बिठाओ। बाबा के सभी बच्चों से मिलते। फिर बाबा आकर के सभी बच्चों से मिले। रात्रि को साढ़े आठ और नौ के बीच का टाइम, सभी बच्चों के बीच में बैठा, सबको बड़ी दृष्टि दी, प्यार भरी रूहानी दृष्टि दी। फिर रूहानी दृष्टि दे के फिर अंतिम शिक्षा दी है कि बच्चों को परिवार में कैसे चलना है, बच्चों की अवस्था कैसी होनी चाहिए, बच्चों का योग और धारणा कैसा होना चाहिए। तो जैसे अंतिम बाबा ने शिक्षा दे दी। जाते जाते नहीं पिता अपने बच्चों को सब शिक्षा दे जाते, घर में ठीक ठाक रहना, आपस में प्यार में रहना, आ, कोई से लड़ाई झगड़ा नहीं करना, ऐसे ऐसे कह के जाते हैं ना लौकिक में ऐसे।
एक 20-25 मिनट बाबा ने बोला होगा उस दिन। सब बच्चे खा पी करके आए हैं क्लास में, ऐसा कभी इतिहास में हुआ ही नहीं था। क्लास हमेशा नौ के बाद होता है, खाना पीना खा के नौ के बाद क्लास में आते हैं। पर वो दिन ऐसा था जो बाबा क्लास में आया ही नहीं ना, क्योंकि साढ़े आठ बजे से नौ बजे के बीच में पहले ही क्लास कर दिया। सब खाना पीना खा के बैठे हैं। फिर बाबा ने ये बोला, बोल करके फिर ऐसे करके फिर खड़े होकर के बाजू की पीछे करके फिर बाबा कैसे गुड नाइट करता है, एड्रेस करता है पहले। अच्छा, मीठे मीठे सिक्की लदे बच्चों को माता पिता बाप दादा का याद प्यार गुड नाइट। अच्छा, बाबा बच्चों से विदाई लेते हैं। और विदाई शब्द किस रहस्य से बाबा बोलता है? उस समय जो बच्चे बाबा के साकारी प्यार में उल्लास में बैठे हैं, तो विदाई शब्द का ये अर्थ समझा, भाई इस कमरे से हाल से बाबा क्लास की तरफ जा रहा है ना, तो हाल से विदाई लेता है। किसी की बुद्धि में वो विदाई तो आई नहीं। जब बाबा कमरे में पहुंचा तो कोई बच्चे अभी पहुंचे थे, कोई नहीं पहुंचे थे। दादी कुमार का जो मेन थी, जिसको बाबा ने टिकाया हुआ था दो दिन से, चौदह पंद्रह सोलह को हो रही थी, तो उसी समय जैसे बाबा ने दृष्टि दी और हाथ में मिलाया हाथ, बस हाथ में हाथ मिला के दृष्टि ऐसे देते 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 बाबा का हाथ ढीला हो गया। तो दादी ने सिर्फ ये फील किया कि बाबा का हाथ ढीला हो गया, माना कुछ बाबा को हुआ है। फिर ऐसे करके देखा तो आंखें थोड़ी थोड़ी ऐसे हो रही है, फिर लेटा करके छाती को मला, तब तक डॉक्टर को बुला लिया। डॉक्टर आया, फिर डॉक्टर ने आके पाँच सात मिनट चेक करने के बाद ऐसी छोटी दिल करके कहा कि पिताश्री अव्यक्त हो गए, पिताश्री अव्यक्त हो गए। दादी ने कहा क्या बोला? दादी को समझ में नहीं आई क्या बोलता है। उस समय हमारी बुद्धि थोड़ी इस बात को ग्रहण कर सकती है। जो सदा प्यार में खोई है तो बाबा है हमारे साथ है, रहेगा रहेगा रहेगा। और डॉक्टर कहते बाबा अव्यक्त। डॉक्टर क्या बोला? कहा दादी बाबा अव्यक्त हो गए हैं, शरीर छोड़ दिया है, अभी आपको किसको खबर देनी हो, कुछ को कहना हो तो कह सकती हो। बस फिर सेकंड में दादी को जो हाथ में हाथ दिया ना बाबा ने, पूरा शक्ति का वर्षा दे के गया, दृष्टि से निमित्त बना के गया। थी नहीं, दो चार दिन पहले ही रोका है, आई है रोक लिया है। और फिर हाथ में हाथ मिला के और दृष्टि देके अपने शक्तियों का पूरा वर्षा दे के गया।
फिर जैसे दादी को पता लगा उसी समय दादी को भी महसूस हुआ जैसे बाबा ही मेरे से करा रहा है। दादी का बहुत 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 प्यार था बाबा से, बाबा का भी बहुत था। लायक बच्चे होते हैं, आज्ञाकारी होते हैं, सपूत होते हैं, तो बाप का जिगरी प्यार खींचते हैं। ऐसी थी अवे बेचारी याद। बुद्धि योग कभी भी दादी का इधर उधर भटका नहीं होगा। जब से आई तब से एक बाबा दूसरे में बस, इधर उधर किसी में नहीं, न ईर्ष्या न द्वेष न झूठ न पुरुषार्थ में कोई मोटाई, सब ठीक नेचुरल चल रही थी। श्रीमत पर नेचुरल गाड़ी चल रही थी। फिर कैसे बाबा के सामने आई और बाबा ने हाथ में हाथ मिला के पूरा ऐसा वर्षा दिया जो फिर शक्तिशाली होकर के सबको वंडर लगा, दादी फोन कर रही है। बड़े ताकत के साथ सबको बोल दिया कि पिताश्री अव्यक्त हो गए हैं, 9 बजे बाबा ने ये शरीर छोड़ा है, इसलिए जिसको भी आना हो वो जल्दी आ जाओ। ऐसे करके फोन दादी रख रही है। दादी क्या बोला, दादी क्या बोला, बच्चे चिल्लाने लगे। फिर फोन किया कि भाई पता नहीं हमने समझा न समझा क्या दादी ने बोला। फिर दादी से फोन किया, दादी आपने क्या कहा, बाबा चले गए हैं। हाँ बाबा चले गए हैं, अब आओ। ड्रामा याद है ना, पक्का कराती है दादी, ड्रामा याद है, बाबा ने क्या कहा है, अचानक अचानक सब बातें होंगी, इससे तुम तैयारी करके आ जाओ। फिर दादी ने सुबह से लेके रात तक, रात से लेके सुबह तक फोन ही फोन, फोन ही फोन, फोन ही फोन। तो जिस दिन बाबा ने शरीर छोड़ा वो 18 तारीख है। फिर 21 तारीख बाबा ने के शरीर का संस्कार ऊपर में शांति स्तंभ हमारा बना हुआ है, शायद कल होके आए होंगे, तो शांति स्तंभ बना हुआ है, वहाँ बाबा के देह का संस्कार किया। और अंतिम जो भी बाबा के महावाक्य वाणियों में आ चुके थे 2-4 दिन पहले के, वो सब उस Murli में दर्ज हो गए। और बाबा ने सबको पूरी सख्या सावधानी दे दी कि बच्चों को कैसे अब रहना है, निराकारी स्थिति में कैसे रहना है, और संसार में आए हैं तो मन भी कैसा होना चाहिए। तो बाबा ने सिखा दिया सबको कि बाबा ने कैसे शरीर छोड़ा तो तुमको कितना ऊपर रहना चाहिए। सीखो, शरीर को छोड़ना भी सीखो, कैसे छोड़ा सेकंड में। वाणी चला के आया है, सारा दिन रहा है, पहले योग के उसमें रहा है, यज्ञ में कोई भी स्थूल कारोबार में उस दिन नहीं आया है। शॉर्टकट बस हाँ या ना में जवाब, जरूरी हुआ तो पत्र लिखा है, पत्र आया है तो पढ़ लिया।
अठारह तारीख भी बाबा ने सबको जिन जिन की पोस्ट आ चुकी थी उन उनको बाबा ने अपने हाथों से उत्तर दे दिया था। उसमें मैं भी एक ऐसी आत्मा थी, मेरा भी पत्र सर्वे समाचार का आया था, वो बाबा ने पढ़ा, उसका उत्तर लिखा। वो रवाना हो चुका था पत्र, हम बाद में आके पहुंचे। पत्र वहां पहुंचा, मैं करनाल में थी और हम यहाँ आके पहुंचे। हमने कहा कैसा ये वंडर, उसी दिन का पत्र उसी दिन रात को बाबा ने शरीर छोड़ दिया। तो शरीर छोड़ने में भी हमने बाबा को प्रैक्टिकल में देखा कि देह से डिटैचमेंट, किसी से भी बाबा की अटैचमेंट नहीं। मेरा जन्म ऐसे हुआ। मैं जब आई हूँ पहले दिन तो एक बहन किसी कोने में बैठी हुई है और मैं समझो आगे बैठी हूँ बीच में यहाँ से, तो ओम के धुनी का आवाज आया। ऐसा आवाज था जैसे कि आवाज एकदम आकाश तक गूंज जाता है, बहुत ऊंचाई में ले जाती थी। फिर तीन बार ऐसे करती थी, एक बार करके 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 सांस के एंड तक उसको पूरा करती थी। फिर एक सेकंड दो सेकंड शांत कर फिर करती थी, फिर करती थी। बस तीन बार जो ओम की धुनी लगाई ना, उसमें हम जैसे गुम हो गए, बिल्कुल गहरी शांति में डूब गए। कितना समय बैठे रहे पता ही नहीं लगा हम कहाँ बैठे हैं, बैठे भी है या नहीं बैठे वो भी भान नहीं। जब उठे तो चित्त में इतनी शांति जो अभी टांग भी न चली इधर से उधर जाने के लिए। फिर जब उन्होंने भाषण दिया, बोला, तब हमारी आंखें खुली। तो हम कहाँ बैठी थी, क्या हुआ हमको? फिर मैं सोची पहले ओम के धुनी का आवाज आया, आवाज आया, फिर मैं गुम हो गई। वो आवाज इतना घुस गया, उस दिन के बाद हम फिर यहाँ से वापस यहाँ से गए नहीं। जैसे दिल वहाँ निमित्त मात्र घर में जाके अपना काम काज जल्दी करके फिर सत्संग में, सुबह हुआ सत्संग में, शाम हुआ सत्संग, बस लगन लग गए। हम बाबा के हैं, बाबा के होके रहेंगे। बाबा को देखा बस जैसे हमको हमारा बाप मिल गया, सच्चा बाप यही है। घर में मारे पड़ रही हैं, कोठियों में बंद कर रहे हैं, तालों में बंद कर रहे हैं, गालियां दे रहे हैं। हमारे अंदर गाली घुसती नहीं थी। जैसे भगवान अंदर बैठा है, मैं तो गाली खाती नहीं हूँ, देने वाला देता रहे, हम भगवान के हो गए, खो गए। एक साल गालियां खाई होंगी, खाने पीने में तकलीफ देते थे, शुद्ध खाना नहीं खाने देते थे, अंदर छिपा के अलमारी में कपड़ों के बीच में भी छिपा के अपनी डब्बी रख देती थी।
उनको पता न लगे। आचार से रोटी खाई होंगी, दही से रोटी खाई होंगी, पापड़ से रोटी, पर सब्जी मांग नहीं सकती हैं। कहेंगी जाती हो तो जाओ ना, तुमको वो खाना खिलाते हैं वहां जाके खाओ, यहाँ क्यों खाती हो। ताना तो लगाते हैं ना, पर हम घर छोड़ के कैसे बाबा के घर में जाएं। धीरे धीरे मरेंगे ना, ऐसे तो नहीं। एक साल के बाद धीरे धीरे शांति के बल से, प्रेम के बल से और अंदर गुड वाइब्रेशन से उसके माँ के दिल को जीत लिया। फिर माँ ने हमको छुट्टी दी है कि जाओ, अगर तुम्हारी दिल लगी हुई है तो रिश्तेदारों को बुला के बोला आप इनका फैसला करो, मैं तो इसको कुछ कर ही नहीं सकती हूँ, पता नहीं इसको क्या हो गया। कोई कहता है जादू लगा है, कोई कहता है इसको भूत आया हुआ है, कोई कहता है इसको ये हुआ है। मैं वो भी सुन लेती थी, भले कोई कहे भूत आया है, भूत आया है, ऐसे समझ के भी छोड़ दे मेरे को, हम कहे भले ऐसे भी छोड़ दे, पर सच्चाई सच्चाई है। फिर एक साल के बाद झुके हैं, फिर एक साल के बाद झुके, फिर आने लगे, देखने लगे, फिर बहुत रोया, बहुत पश्चाताप किया, बाबा से माफी मांगी, बाबा हमको ऐसा हो गया, बाबा हमको ऐसा हो गया, बाबा हमको पता नहीं लगा, लोग पता नहीं क्या क्या बातें करते थे, अब हमने अपनी आंखों से देखा आप कितने सच्चे पिता हो, कितना सच्चा प्यार देते हो, क्यों हमारी बच्चियां खिंच गई आपके पास, आपने उनको सच्चा प्यार दिया, वो हम नहीं दे सके। फिर धीरे धीरे करके फिर माता पिघल गई और फिर हमको ली करके दिया। उसके बाद आज दिन तक हम आपके सामने हैं, पर घर में गए नहीं। निमित्त बातें जब बहुत उन्होंने बुलाया था तब मेहमान की तरह से गए, सात दिन रहे पर खाना पीना नहीं खाया उनके घर में, फल और दूध सात दिन और तपस्या साधना, उससे उनका मन पिघल गया। बोला हम तो घड़ी घड़ी खाती रहती है, ये हमारी कन्या हमारे घर में खाती नहीं है, फल भी जो आएगा चार नंग तो भी सबको टुकड़ा टुकड़ा करके खिलाएंगे तब खाएंगे। सुबह को एक पहिया दूध, रात को एक पहिया दूध, बस। उसने उनके मन को पिघला दिया। फिर बदल गए, फिर आने लगे, संपर्क बढ़ गया। फिर जो हमने कहा हमको तुम्हारा कुछ नहीं चाहिए, उन्होंने कहा हम एक पाई भी नहीं देंगे। हमने कहा तुम्हारी पाई हमको चाहिए ही नहीं, तुम दियो या न दियो हमको चाहिए ही नहीं। फिर दो चार साल के बाद फिर झुके हैं कि नहीं आपकी है अमानत हमारे पास, आप अपने हाथ से सफल करो। हम कहते हम तो भगवान के हो गए, हमको भगवान के घर में देने की दरकार नहीं, तुमको जो चाहिए वो अपना भाग्य बनाओ। मेरे से बाबा मांगता नहीं है, मैं अपनी सेवा करके अपना भाग्य बना रही हूँ। आपको करना है तो भले आप अपने हाथ से करो, पर मैं क्यों करूँ? मैं तो पहले भगवान के बन चुकी, मेरी पालना हो रही है ईश्वरीय यज्ञ में।
तो ऐसी मीठी मीठी बातें बहुत है, अनायास आपके बीच में आई हूँ तो थोड़ी सी बातें सुना ली हैं। ओम शांति।
उपकार तुम्हारा बाबा, किन शब्दों में मैं गाऊं, इस दिल ने जो पाया है वो कैसे मैं समझाऊं। उपकार तुम्हारा बाबा, किन शब्दों में मैं गाऊं, इस दिल ने जो पाया है वो कैसे मैं समझाऊं। उपकार तुम्हारा बाबा। मरुभूमि बनी जीवन में हरियाली बनकर आए, मुरझाए से इस मन पर खुशहाली बनकर छाए, खुशहाली बनकर छाए। तुलना के योग्य नहीं तुम, उपमा किसकी बताऊं, इस दिल ने जो पाया है वो कैसे मैं समझाऊं। उपकार तुम्हारा बाबा। दुर्गम जीवन के रास्ते पग पग पर कांटे चुभते, थी दिशाहीन मानवता दानवता में थी पलते, दानवता में थे पलते, पथ सुगम बनाया तुमने। बस तेरी महिमा गाऊं, इस दिल ने जो पाया है वो कैसे मैं समझाऊं। उपकार तुम्हारा बाबा।